तो शुरू करते हैं Animetime का नाम लेकर। और जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, नॉर्दर्न हेवेंस हॉल के अंदर सभी डिसाइपल्स जिनके पास भी रैंक फोर का कार्ड था यानी टोकन था, वो एंटर कर चुके थे और सबके टोकन के रैंक के हिसाब से इनको पॉइंट्स भी मिल गए थे। जैसे मू चैन को 1100 पॉइंट, लुवोली को 5000। अब आगे किंगलिंग के 800 स्पिरिचुअल पॉइंट, क्योंकि जबकि इसके पास भी रैंक सेवन का कार्ड था, फिर भी मूलिंग वगैरह को तो 100 के आसपास ही पॉइंट मिले थे। मूचैन देखता है लुवोली की तरफ और कहता तुम अचानक से काफी अमीर हो गई हो। तभी अचानक से कोई पूछता है इस ओल्ड मैन से कि हम अपने पॉइंट को कैसे बढ़ा सकते हैं। ओल्ड मैन बताते हैं जब एकेडमी में प्रवेश करोगे तो अलग-अलग प्रकार के टास्क रहते हैं, उन्हें पूरा करके तुम स्पिरिचुअल पॉइंट्स बढ़ा सकते हो, जैसे कि स्पिरिचुअल बीस्ट को मार के और कुछ एक दूसरे से फाइट करके भी, अगर कंपटीशन वगैरह ले रहे हो तो। कुछ लोग पूछते हैं फिर अब हम कब नॉर्दर्न सेवेंस एकेडमी के अंदर एंटर करने वाले हैं। ओल्ड मैन कहते हैं अगर रूल्स वगैरह को देखा जाए तो तुम लोग अब तो क्वालिफाइड हो चुके हो, पर एक और रूल है, जो भी अगर रैंक सेवन या उसके ऊपर के सिंबल वाला बंदा है उसके लिए एक और टास्क है, पर यह जरूरी नहीं है, इसमें अगर तुम हार भी गए तो तुम एकेडमी के अंदर प्रवेश कर सकते हो। हाँ, लेकिन अगर तुम जीत गए तो तुम्हें पांच हजार स्पिरिचुअल पॉइंट्स मिलेंगे। रैंक सेवन का कार्ड जिन लोगों के पास था उनमें से एक पूछता है तो ये टेस्ट किस प्रकार का है। तो ये ओल्ड मैन बताते हैं कि तुम्हारे ही नॉर्दर्न हेवेंस एकेडमी कुछ सीनियर्स आएंगे, उनसे तुम्हारी फाइट होगी और अगर हरा दिए तो तुम्हें पांच हजार पॉइंट्स मिल जाएंगे। Old man hand sign move करते हैं और दस बारह लोग यहाँ पर प्रकट हो जाते हैं और आते ही लोग डिस्कस करने लगते हैं कि बाकी जो तीन तरफ से लोग आए हैं हमारे नॉर्दर्न हेवन वॉल में, वो लोग इनसे जल्दी भी आ गए थे और शायद इनसे ज्यादा भी पावरफुल हैं। अब ये सब सुनकर मूचैन वगैरह हैरान थे, मतलब ये जो लोग जो आए हैं मूचैन वगैरह एक वॉल से आए हैं, ऐसे ही तीन और वॉल है और ये सभी लोग नॉर्दर्न सेवेंस एकेडमी में प्रवेश करने वाले हैं और वो तीनों इनसे ज्यादा फास्ट थे, ग्रुप वाले मतलब। और इन दस बारह लोग जो आए थे यानी सीनियर्स, इनके ग्रुप में एक वुमेन थी रेड ड्रेस में, लड़की कहना सही होगा, और सभी लोग बस इसी को देख रहे थे। और ये लड़की कहती है मैंने सुना कि जो बाकी तीन ग्रुप वाले आए हैं वो तो हमारे बैच के जो सीनियर्स हैं उन्हें भी हरा करके वो पॉइंट्स भी जीत चुके हैं, पर शायद ये लोग इनमें सबसे पावरफुल शायद हेवनली, हेवनली फ्यूजन स्टेप पर भी नहीं पहुंचा। मू चैन भी इस लड़की को देखता है, इसका नाम था आन रान और इसका लेवल हेवनली फ्यूजन स्टेज के इनिशियल फेज में था। और ये लड़की, ये जो ग्रुप आया था अभी सीनियर्स का, इसकी लीडर थी और ये कहती है जिसके पास भी रैंक सेवन का सिंबल है वो चैलेंज कर सकता है और तुम चाहो तो गिव अप कर सकते हो। और इस दौरान ये बताते कि हमारे साथ जो भी लोग आए हैं वो स्पिरिट रैंकिंग के टॉप फिफ्टी के भी बाहर या उसके आसपास ही हैं। और इस समय इनके ग्रुप से एक बंदा कहता है कि सिस्टर आन रान, आपको इन्हें पहले से नहीं डराना चाहिए स्पिरिट रैंकिंग के बारे में बताकर। जाओलिंग वगैरह इसकी बात सुन रहे थे और ये सुनकर कि बाकी सभी भी जो तीन ग्रुप आया था नए बैच का, वो तो अब एकेडमी में प्रवेश करने वाले हैं, वो टेस्ट दे चुके हैं। तो इसे याद आता है कि अगर लुओली मूचेन को बचाने के लिए नहीं जाती तो ये कब का रैंक नाइन का सिंबल हासिल करके इस नॉर्दर्न वॉल को समन कर चुकी होती। पर इस दौरान जो सीनियर्स के बैच थे उनमें से आनरान से कुछ पूछते कि कौन थे वो लोग जो हमारे बैच के लोगों को हरा पाए। तो आनरान इन्हें बताती है कि बिंग किंग मुकुई और यांग होंग ये तीन लोग हैं जो तुम्हारे बैच के, पर हमारे बैच के लोगों को हरा पाए। और यांग होंग का नाम सुनते ही मुचेन को याद आता है, ये तो वही है जिससे मेरा एक बार भिड़ंत हो चुका है, यहाँ पर नहीं स्पिरिचुअल रोड में। और किंग लिंग इस समय तो कहती है मैं तो नहीं लड़ रही बैटल, क्योंकि इसका लेवल स्पिरिट स्टेज के अभी इनिशियल फेज में ही था। और इस समय कौन किससे फाइट करेगा वो लॉट को यानी लड़ी को निकाल कर पता चलता है। और मुचेन के एक लाइट बीम आती है और ये लाइट बीम में लिखा हुआ था, मतलब इसका बैटल आन रान से होने वाला था, जो कि जो सीनियर्स का ग्रुप है उसमें सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट थी। और इस समय सी फैमिली वाले काफी खुश थे कि अब तो मजा आएगा। जाओलिंग वगैरह सोचते हैं मुचेन का लक सच में काफी खराब है। आनरान भी देखती है spirit stage middle phase, give up कर दो या कोई और चुन लो, और तुम्हारे ग्रुप में बस एक ही लड़की है, एक ही लोग हैं जो मुझसे फाइट भी कर सकती है। और ये लुओली की तरफ देखती है, लुओली भी सोच रही थी। तो अभी मुचेन कहता है ये बैटल मुझे लड़ना ही पड़ेगा, अगर यहाँ पर यांग होंग आया नहीं होता और वो सीनियर्स को हराया नहीं होता तो मैं ये करता भी नहीं, अब मुझे भी करना पड़ेगा। लुओली समझ जाती है और इसे गुड लक बोलती है। आनरान हैरान थी कि ठीक है तुम फाइट करना चाहते हो, कोई और सीनियर चुन लो, पर मुचेन स्माइल करता है और कहता है सीनियर प्लीज एडवाइस मी, मतलब मैं आप ही से फाइट करूंगा। और मुचेन इस समय इनको भड़काने के लिए कहता है जब मैं सीखना शुरू किया था ना तो शायद आप लोगों के प्यार में पड़ रही होंगी। बाकी लोग तो समझ जाते हैं कि मुचेन इसे भड़का रहा है। व्हाइट ओल्ड मैन स्माइल करते हैं और इस बातों में वो कुछ बोलते भी नहीं है। आनरान को गुस्सा आता है, कहती है तुम क्या कहे, और अचानक से गायब होकर ये मुचेन के सामने प्रकट होती है और तुरंत ही एक स्पिरिचुअल एनर्जी फ्लक्चुएशन से मुचेन पर अटैक कर देती है। लुओली फिलहाल इस ऑरा को ब्लॉक कर देती है क्योंकि फाइट अभी शुरू नहीं हुआ था। आनरान इसे समझा दी कि जितना बोल रहे हो उतना करके भी दिखाना पड़े। मुचेन कहता है थैंक्स सीनियर बताने के लिए। आनरान अब गुस्से में कहती है कि ओल्ड भाई मैच को शुरू करिए। ओल्ड भाई हाँ में सर हिलाते और घंटी बजा देते। आनरान भी आंखें बंद करती है और सोच के बैठी थी कि अब इस न्यूबी को सिखा के रहूंगी, मेरे सामने इतना एरोगेंट। और ये दोनों इस समय एक अलग ही एरिना में पहुंच जाते और बाकी लोग बस स्क्रीन लाइट के थ्रू इस मैच को देख सकते थे। सभी की नजरें इस मैच पर थी, खास करके वो जो शी फैमिली के बंदे थे उनको तो बस मौका मिला था कि चलो अब मुचेन कहीं ना कहीं पीटा ही जाएगा। हेवनली फ्यूजन स्टेज के बंदे से इसकी इतनी औकात होगी कि ये फाइट करेगा। आनरान भी इस समय गुस्से में थी, वो कहती कि आज तक किसी इंसान ने मुझे ऐसा कहा नहीं था। मुचेन स्माइल करता कि सीनियर जब को आपको पसंद नहीं है तो चलिए अब फाइट ही कर लेते हैं। और मुचेन अपने शैडो स्पिरिट स्टेप को एक्टिवेट करता है और कई सारे आफ्टर इमेजेस बनाते हुए आनरान की तरफ बढ़ जाता है। आनरान जब ये देखती है तो अपने ऑरा से ही मुचेन को पीछे पुश कर देती। गैप सच में काफी बड़ा था और ये कहती बस इतनी एबिलिटीज पर तुम मुझसे फाइट करना चाहते हो, और ये कहती अपना फुल स्ट्रेंथ यूज करो और वैसे भी तुम्हें मौका नहीं मिलेगा। मुचेन कुछ बोलता नहीं है और तुरंत अपने वज्र पगोड़ा को एक्टिवेट कर देता है। अब इसके बॉडी के आसपास गोल्डन टावर बन जाता है। आनरान कहती है पहले से अच्छा है और एक डार्क पाम अटैक इसकी तरफ बढ़ा देती है।
बैटल इनका शुरू हो चुका था और muchen ने जो वज्र पगोड़ा बनाया था उसे आनरान, क्योंकि स्ट्रेंथ में गैप काफी ज्यादा था, तो फोर्सफुली डिस्ट्रॉय कर देती है। और जैसे ही muchen के मजे लेने वाली थी, इसका एक्सप्रेशन बदल जाता है, क्योंकि इसने अभी जस्ट कुछ तो फील किया। muchen की बॉडी से एक लाइट निकलती है, गोल्डन लाइट, और कई सारे कॉम्प्लेक्स डायग्राम एरेज यहाँ पर बनने लगते हैं। ये पकड़ लेती है कि स्पिरिचुअल एरे और इतना फास्ट। आनरान कहती ठीक है, रैंक टू के एरे मास्टर हो तुम, पर मुझे रोकने के लिए रैंक थ्री का एरे मास्टर चाहिए। इधर muchen स्पिरिचुअल सील्स बनाता है और ड्रैगन एलिफेंट एरे को एक्टिवेट कर देता है। आनरान इस अटैक को देखकर अपना शैटरिंग इथीरियल पाम अटैक इस गोल्डन ड्रैगन एलिफेंट पर लॉन्च कर देती है। muchen इधर ड्रैगन एलिफेंट सप्रेशन टेक्निक इस एरे का यूज करता है। पहले अटैक को तो ये सप्रेस कर देता है, पर आनरान फिर से एक अटैक यूज करती है, वेव सर्फिंग स्लैश, और इस बार इसने अपना अच्छा खासा डेंस स्पिरिचुअल एनर्जी यूज किया था, जो कि वेव के फॉर्म में एक ब्लेड का शेप लेकर इस muchen के अटैक से जाके टकरा जाता है और muchen के अटैक को ये दो भागों में काट देती है। सभी समझ रहे थे कि सीनियर सच में काफी ज्यादा पावरफुल है। और इस समय दूसरी तरफ लुओली का भी बैटल चल रहा था, जो कि अब खत्म हो चुका था, और इसका बैटल जिस सीनियर के साथ हुआ था, लुओली उसे थैंक्स बोलती है। लड़के का चेहरा लाल था, इस लड़के को लगा नहीं था जबकि ये सीनियर था, ये लड़की इसे हरा देगी। लड़की भी यानी अपनी लुओली हेवनली फ्यूजन स्टेज पर थी। तभी तो आनरान ने भी कहा था कि यहाँ पर बस यही एक लड़की है जो मुझे चैलेंज कर सकती है, और लुओली अपनी बैटल को बिना किसी चोट के जीत चुकी थी। इधर आनरान गायब होकर के muchen के सामने प्रकट होती है और muchen के चेस्ट पर एक रूथलेसली अटैक लॉन्च कर देती है, और इस अटैक से muchen काफी दूर जाके गिरता है। सौ मीटर के जाने के बाद ये अपनी बॉडी को स्टेबलाइज कर पाता है। हाथ भी इसके नम पड़ चुके थे और muchen अब सीरियस हो रहा था, क्योंकि दूसरी बार ये हेवनली फ्यूजन स्टेज की किसी बंदे से फाइट कर रहा था। पहली बार इसने लियू जिंगशान यानी लियू टेरिटरी के जो ग्रैंडपा थे उनसे फाइट करके उन्हें मारा था, और उसके बाद ये पंद्रह दिन तक बेहोश भी था। हालांकि ये पहले से काफी इंप्रूव हो चुका है, पर गैप सच में अभी भी ज्यादा है। आनरान जब इसकी तरफ फिर से बढ़ती है तो muchen आफ्टर इमेजेस टेक्निक बनाकर यहाँ से थोड़ा पीछे प्रकट होता है, और इस समय इसका जो माइंड था वो नाइन इधर बर्ड के पास जाता है, जो कि इस समय मंडाला फ्लावर में आराम से मजे कर रही थी और पहले से ये काफी ज्यादा रिकवर कर चुकी थी दोनों स्पिरिचुअल बीस्ट की पावर को लेकर के, और इसके ब्लैक फ्लेम भी पहले से ज्यादा कंडेंस फॉर्म में और ब्लैकिश हो चुके थे। निदर बर्ड कहती है तो तुम्हें मेरा स्ट्रेंथ चाहिए ऐसे अपोनेंट के खिलाफ, फिलहाल मैं अभी भी रिकूपरेट कर रही हूँ। muchen कहता है मेरे जो पावर है मैं उसे लेने आया हूँ, क्योंकि अब नीदर बर्ड और इसके बीच में एक ब्लड लाइन बॉन्ड है, तो ये नीदर बर्ड के कुछ पावर्स को यूज कर सकता है, और इस समय इसका भी जो कुछ पावर है नीदर बर्ड भी यूज कर सकती, पर नीदर बर्ड को क्या जरूरत muchen के पावर का। नीदर बर्ड हंस के कहती है ठीक है, और ब्लैक फ्लेम्स muchen को कवर करने लगते हैं। इधर आनरान देखती कि muchen की आंखें बंद थी, ये कहती है अब तुम्हें समझ में आया हमारे बीच का गैप क्या है, और ये कहती है खेलने का समय खत्म हो गया। अभी muchen कुछ बोल भी नहीं रहा था, इससे भी अब बोर हो रहा था, और ये तुरंत ही अपने स्पिरिचुअल एनर्जी को कंडेंस कर और muchen की तरफ ये फाइनल अटैक कर देती है। पर जैसे ही अटैक लॉन्च करती है muchen अपनी नजरें उठाता है और कहता है कि सीनियर आनरान इतना जल्दी खुश नहीं होना चाहिए। चारों तरफ का स्पेस ब्लैक फ्लेम से भर जाता है और टेम्परेचर भी बढ़ना शुरू हो जाता है।
मुचेन अपने फिस्ट से एक विंड अटैक बनाता है और आनरान के अटैक को हेड ऑन ले लेता है। दोनों इस दौरान कांपने लगते हैं और थोड़े दूर जाके गिरते हैं। लोग हैरान थे कि मुचेन हेड टू हेड कैसे फाइट करने लगा। पहले तो ये सप्रेस था, बाकी जो भी जूनियर्स ने चैलेंज किया था सबके बैटल अब खत्म हो चुके थे। आनरान भी हैरान थी, ऐसा कैसे हो सकता है। ये भी वो मिस्टीरियस ब्लैक फ्लेम को देख रही थी कि मुचेन का एनर्जी कैसे अचानक से बढ़ गया। मुचेन अब स्माइल करता है और कहता सीनियर आनरान फिर से फाइट करते हैं। आनरान कहती है ऐसा तो नहीं कि मैं तुमसे डर रही हूँ, और ये तुरंत ही अपना शैटरिंग इथीरियल पाम अटैक मुचेन की तरफ बढ़ा देती है। इधर मुचेन कई सारे आफ्टर इमेजेस बनाते हुए इसकी तरफ लाइक अ घोस्ट बढ़ जाता है। मुचेन के अटैक से इसका पाम अटैक टकराता है और एक बार फिर से भयंकर लेवल का शॉक वेव चारों तरफ एक्सपैंड होने लगता है और दोनों का एनर्जी, क्योंकि दोनों इस समय कनेक्ट कनेक्शन में थे, तो एक दूसरे की एनर्जी दूसरे को इरोड करने को यानी जलाने को देख रही थी। पर मुचेन का जो डार्क एनर्जी था वो अलग था और ब्लैक फ्लेम खास करके ऐसा लग रहा था आनरान का जो स्पिरिचुअल एनर्जी है उसे ये ब्लैक फ्लेम जला दे रहे हो। आनरान भी सरप्राइज हो जाती है और तुरंत ही पीछे हटने लगती है और इस समय पीछे हटने के बाद ये अब इसके बॉडी के पीछे एक आइसी ब्लू हॉक प्रकट होता है, यानी कि चील टाइप। ये इसका स्पिरिचुअल बीस्ट है और इस समय आनरान की बॉडी एक आर्मर भी बन जाता है। नए स्टूडेंट तो समझ जाते हैं कि ये इनका हेवनली बीस्ट है, northern golden stripe she hawk, और इस बीस्ट का रैंकिंग 65 है मेरी आर्ट बीस्ट रैंकिंग में। लोग हैरान थे कि ये लड़का सीनियर आनरान को इस लेवल तक पुश कर दिया, जबकि ये स्पिरिचुअल स्पिरिट स्टेज के मिडिल फेज में। और गाइज किसी ने कहा तो मैं आपको बता दूं, इसमें जो है ना लिंग डोंग की बेटी लिंग जिंग भी है, जो कि मू चैन से जब मू चैन एकेडमी की पढ़ाई पूरी कर लेगा तो मिलेगी, और वहां से असली स्टोरी शुरू होगी ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड की। इसमें मास्टर याओ लाओ, ग्रैंडपा मार्टिन सभी लोग हैं। हाँ, बस किसी की फाइट नहीं है यहाँ पर, फाइट ज्यादातर मू चैन की है और लास्ट में कुछ अलग है। आगे बढ़ते हैं। आनरान भी कहती है मुझे इस लेवल तक फोर्स कर देना सच में तुम्हारे लिए बड़ी बात है। मुचेन फिर से कहता है सीनियर प्लीज एनलाइटन मी। आनरान की ऑरा आइसी ब्लू हॉक की ऑरा से भर जाती है और आसपास लेयर दर लेयर आइस बनने लगते हैं। ऐसा लग रहा था मॉइस्चर भी अब फ्रीज होने लगे हों। और एक हॉक अपना शेप ले चुका था और मुचेन की तरफ पंख फड़फड़ाते हुए बढ़ता है और जैसे जैसे आगे बढ़ रहा फ्रीजिंग पावर बढ़ते जा रहा था। ये अनरान का शायद सबसे पावरफुल अटैक था। मू चैन भी स्माइल करता है कि फाइट अच्छा ही होगा। मू चैन अपने एक पैर को जमीन पर पीटता है और तुरंत ही इसके बॉडी से ब्लैक फ्लेम की ऑरा इसको लपेटने लगती है और धीरे धीरे आसमान तक पहुंचने लगती है। और ये ब्लैक फ्लेम एक शेप लेने लगती है एक बर्ड का, और वो जो हॉक आ रहा था उससे जाकर डायरेक्टली टकरा जाती है। जाओलिंग वगैरह के भी बैटल खत्म हो चुका था, तो ये लोग भी मू चैन का बैटल देख रहे थे और हैरान थे ये बंदा स्पिरिचुअल सॉरी स्पिरिट स्टेज के मिडिल फेज में और इस प्रकार का पावर। शी जिंगटियन और सी हाओ तो इनका चेहरा ही बदल चुका था कि मू चैन इनसे कहीं ऊपर है। फिर भी ये कह रहे थे कुछ भी कर ले, हेवनली फ्यूजन स्टेज से तो ये नीचे ही है। लोग इस समय उस बैटल को देख रहे थे जब आइस और फ्लेम पावर टकराते हैं तो पूरा धुंध बन चुका था, तो फिलहाल कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। पर अचानक से ब्लैक फ्लेम्स चारों तरफ फैलने लगती है क्योंकि मूचन के बॉडी से जो आवाज़ निकलती, वो बर्ड्स के मानो किंग की आवाज़ हो। और वो जो आईसी हॉक था, जो कि एक तरह से मर भी चुका था, क्योंकि आनरान उसको डिवोर कर चुकी, पर मूचन के केस में अलग था, नीदर बर्ड ज़िंदा है। और डार्क स्पिरिचुअल एनर्जी के ओवरवियरिंग ऑरा के कारण आनरान भी अब सप्रेस हो चुकी थी। दर बदर ये जो आइस पावर था पिघलने लगता है। आनरान को भी लगता है मानो उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी जलने लगी हो। और ये जो ब्लैक बर्ड थी, एक मिस्ट के फॉर्म में, एक लाइट के फॉर्म में बदलती और आइसी ब्लू बर्ड को पूरी तरह से भेद देती है। मूचैन का भी और आप धीरे धीरे गिरने लगता है। और फाइनली सभी लोग देख सकते थे मूचैन को भी और आनरान को भी। लोग हैरान थे, मूचैन ने आनरान के अटैक को डिसॉल्व कर दिया था। जाओलिंग भी सोचता है यार ये बंदा अंदर से तारीफ़ इसके निकल रही थी। और ये याद करता कि स्पिरिचुअल रोड पर भी इससे कोई टक्कर नहीं दे पा रहा था। अब ये वीक है, फिर भी कोई नहीं दे सकता। दोनों शी ब्रदर्स का चेहरा तो अगली हो चुका था। इनको समझ में नहीं आता मूचैन ने ऐसा क्या किया। और ये बैटल बेसिकली मूचैन जीत चुका था। सुनेर तो ताली बजा रही थी, लुओली बस स्माइल करती है। आँखें इसकी और खास करके आईब्रोज चंद्र के समान थी। जिस लड़के को यह पसंद करती थी वो सच में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था। आनरान का भी चेहरा जो पहले काफ़ी कोल्ड था, कई सारे कॉम्प्लेक्स इमोशंस के साथ भरा हुआ था। आनरान ओल्ड बाई की तरफ़ देखती और कहती मैं हार चुकी हूँ। ओल्ड बाई भी मूचैन से काफ़ी प्रभावित हुए थे कि इस लड़के की बॉडी में कुछ तो इंटरेस्टिंग है और ये स्माइल करते हैं। उन्हें भी नहीं पता था क्या है, पर ये फील तो कर सकते थे। और ये नाइन इधर बर्ड अगर ये इवॉल्व हो गई तो ये हेवंस रैंकिंग में जा सकती है। और मूचैन का पॉइंट जो पहले 1100 था बढ़ करके 6100 हो जाता है। तो फाइनल कंपटीशन भी खत्म हो चुका था और नॉर्दर्न हेवंस स्पिरिचुअल एकेडमी सभी का अब स्वागत करता है, ऐसा ओल्ड मैन बोलते हैं। और वो जो ब्रॉन्ज गेट था फाइनली खुल जाता है। अब ये जो फाइव ग्रेट अकेडमीज थे द ग्रेट थाउज़ेंड वर्ल्ड में बहुत अच्छे से जाने जाते थे। हालाँकि इसके बाहर की दुनिया और भी काफी ताकतवर थी फिर भी। और यहाँ पर ऐसा कहा जाता कि यहाँ के जो टीचर्स हैं वो तो सोवरिन लेवल पर है। तो गाइस सोवरिन लेवल जो है वो जब हेवनली लेवल्स के ऊपर का रैंक है, आगे आपको धीरे धीरे पता चल जाएगा जैसे जैसे मूचन बढ़ता जाएगा। हजार साल से ऊपर इस नॉर्दर्न हेवंस एकेडमी को हो चुके थे खुले हुए और यहाँ से कई सारे पावरफुल लोग भी निकले थे। और क्योंकि जब उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती तो वो पूरे ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने निकल जाते हैं। और जब सभी लोग इस ब्रॉन्ज गेट से अंदर जाते तो एकेडमी को देखकर हैरान थे। यहाँ पर कई सारे स्टोन प्लेटफॉर्म, कई सारे बिल्डिंग्स, माउंटेन्स वगैरह घिरे हुए थे। स्पिरिचुअल एकेडमी एक बड़े शहर से भी साथ कई गुना बड़ी थी। बर्ड्स वगैरह को देखा जा सकता था और सामने में एक बोर्ड लगा हुआ था जहाँ पर लिखा होता है स्पिरिट रैंकिंग। अब ये सोचता है तो जो सीनियर आन रान स्पिरिट रैंकिंग के बारे में बता रही थी, क्या ये वही है? आन रान भी इसके बाजू में ही आ जाती और बताती कि ये वही स्पिरिट रैंकिंग है। मुझे अब इसे पूछता है तो ये स्पिरिट रैंकिंग क्या है? तो ये बताती है कि नॉर्दर्न सेवेंस एकेडमी में जो डिसाइपल्स है और जो स्पिरिट लेवल पर है, ये उनकी रैंकिंग है कि उनमें टॉप वन पर कौन है, सेकंड पर कौन है, ऐसे करके। अब मूचन क्योंकि स्पिरिट स्टेज के मिडिल फ़ेज़ में था तो शायद इसकी रैंकिंग काफ़ी नीचे रहेगी। पर आनरान कहती तुम नहीं समझे, जो टॉप टेन वाले बंदे हैं ना वो हेवनली फ्यूजन लेवल पर है, पर वो स्पिरिट लेवल में अपनी रैंकिंग दिखाते हैं कुछ हैक्स यूज कर।
और ये बताती जैसे कि तुम्हारा ऑरा बढ़ेगा तो तुम अपने सबसे पावरफुल ऑरा को इस स्पिरिट वैल्यू कार्ड में एंटर करोगे तो वैसे ही तुम्हारा रैंक ऊपर जाने लगेगा। पर ये जो है ना टॉप टेन वाले बंदे, ये अपने पावरफुल ऑरा को यूज ही नहीं करते, तो इनकी रैंकिंग ज्यादा ऊपर जाती नहीं है। अगर ज्यादा यूज कर देंगे तो हेवनली रैंकिंग में चले जाएंगे और हेवनली रैंकिंग में ये काफी नीचे आएंगे, जबकि इनकी सभी की रैंकिंग हेवनली फ्यूजन स्टेज में है फिर भी। तो स्पिरिट लेवल के बंदे उनको हरा भी नहीं सकते क्योंकि वो हेवनली फ्यूजन स्टेज पर है पहले से। अब muchen पूछता है तो अगर कोई टॉप टेन में रहे तो उसका कुछ बेनिफिट है क्या? तो ये बताती कि जो भी लोग टॉप फिफ्टी में उन्हें कुछ स्पिरिचुअल वैल्यूज मिलते हैं और उन लोगों को कोई चैलेंज भी नहीं करता। अब उसके बाद muchen का नजर हेवनली रैंकिंग पर जाता है जो जस्ट इसके बगल में था। हेवनली रैंकिंग का नाम सुनते ही आनरान भी इसका चेहरा थोड़ा सीरियस हो जाता है। तो ये बताती है जो भी लोग हेवनली फ्यूजन स्टेज या उसके ऊपर है उनकी रैंकिंग इसमें आती है। अब muchen वगैरह नाम पढ़ते हैं। हेवनली रैंकिंग में टेंथ रैंक पर जाओ फान और ये तीन साल से नॉर्दर्न एकेडमी में कल्टीवेट कर रहा है। वैसे नौवें नंबर पर लुओ हुआ, आठवें नंबर पर वांग जोंग और टू पे था सू जुआन, सॉरी थ्री पर, टू पर था लियू, सॉरी ली जुआन टोंग। और ये नाम पढ़ते हैं लुओली थोड़ा सा सीरियस हो जाती है, पर muchen ध्यान नहीं दे पाता है। अब muchen फर्स्ट रैंक की तरफ देखता है, वहां पर लिखा हुआ था शेन कांग शेंग और ये नाम आनरान इसको बताती है कि ये टॉप वन पर है हेवनली रैंकिंग में और मैंने भी उनसे उनको शायद एक डेढ़ साल पहले देखा था। वो अब तो मिशन वगैरह लेते हैं और एकेडमी में बीच में ही आते हैं। और muchen जब ये रैंक देखता है तो मानो उसका ब्लड जो हो वो बॉयल कर रहा हो। ये भी कुछ प्रूफ करने के लिए तो यहाँ पर आया था और इन सभी लोगों को एक न एक दिन ये जरूर सरपास कर जाएगा और इस दुनिया के पीक पर खड़ा होगा। ये तो शायद छोटी जगह थी। और आनरन बताती कि पहले तुम लोग स्पिरिट स्टेज में एंटर करने की कोशिश करो, हेवनली रैंक फिलहाल भूल जाओ, कम से कम दो साल जब ट्रेन कर लोगे तो फिर सोचना कि हेवनली रैंक्स में जा पाएंगे या नहीं। टॉप फिफ्टी में भी पहुंचा तो बड़ी बात है, टॉप टेन में तो जो है वो हेवनली फ्यूजन के ऊपर वाले लेवल पर है। और इस समय ओल्ड भाई एक बेल बजाते हैं और बहुत सारे लोग यहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं प्लेटफॉर्म पर। और जो बाकी तीन तरफ से लोग आए थे अब वो लोग भी यहाँ पर आ चुके थे, मतलब सभी चारों स्टोन प्लेटफॉर्म्स के लोग यहाँ पर इकट्ठा थे। अब जो साउथ वाला प्लेटफॉर्म था वहां पर एक लड़की दिखती जिसके बाल ब्लू कलर के थे। ऐसा लग रहा था ये फ्रॉस्टी माउंटेन की। muchen भी इस लड़की की तरफ देखता है और एक पावरफुल फ्लक्चुएशन फील करता है। ये लड़की भी हेवनली फ्यूजन स्टेज पर थी और ये भी फ्रेशर थी। उम्मीद है आप समझ रहे होंगे, जैसे muchen वगैरह एक माउंटेन से आए हैं, यानी एक तरफ से, तो वैसे तीन तरफ से और आने के रास्ते थे नॉर्दर्न हेवंस एकेडमी में, और टेस्ट भी सेम थे, तो ये लोग, ये लोग उधर से आए हुए हैं। और इस लड़की का नाम बीइंग किंग था। इस लड़की ने नॉर्दर्न हेवंस वर्ल्ड के जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सीनियर थे जो इसकी तरफ गए हुए थे उसे इसने हराया था। और ये लड़की आइस स्पिरिट क्लैन से आई है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे आइस स्पिरिट क्लैन। अब इसके बारे में आन रान muchen को बताती है कि ये आइस स्पिरिट क्लैन वही है जिसको फिलहाल मार्शल एंसेस्टर लिंग डोंग सपोर्ट करते हैं, जो कि एक लोअर प्लेन से आए थे। ऐसा कहा जाता है कि उनकी जो वाइफ थी वो आइस स्पिरिट क्लैन की थी और उसको ढूंढते ढूंढते वो आइस स्पिरिट क्लैन आ गए थे और अकेले उनको हरा भी दिया था। मूचेन ने भी उनका नाम सुना था, तो ये लड़की कुल मिला के उन्हीं के क्लैन की है। बिंकिंग देखती है सबको, पर इसकी नजर लुओली पर जाकर टिकती है, क्योंकि ये बंदी थी जो शायद इधर के ग्रुप में पावरफुल थी। मतलब मू चैन इसको कोई खतरा वगैरह लगते नहीं है। और दूसरे वाले ग्रुप में जो कि वेस्टर्न साइड से लोग आए हुए थे, उसमें जो सबसे पावरफुल बंदा था उसका नाम था मू कुई। और तीसरे ग्रुप में वो जो बंदा था, जैसे ही आनंद बताने जाती है, मू चैन कहता मुझे मालूम है उसका नाम यांग होंग है। और मू चैन इस समय थोड़ा सीरियस था। लुओली भी उस बंदे को देखती है और इसे भी थोड़ा गुस्सा आ ही रहा था। और ये यांग होंग सच में काफी सुंदर भी था। यांग होंग भी देखता है मू चैन की तरफ और कहता फाइनली हम मिल ही गए। Blood calamity Mu Chen, spiritual road के एम्पावरमेंट को मिस करने के कारण तुम्हारा लेवल सच में अब काफी कम है। ओहो, ऐसा करके ये बोलता है, मुझे लगा नहीं था कि तुम इतने वीक हो जाओगे। और ये कहता अगर जी जुआन को पता चले कि उसका सबसे मेन राइवल इतना कमजोर हो गया है तो वो काफी निराश होगा। अब जब ये बात यांग होंग बोलता है तो सभी की नजरें मू चैन पर पड़ती हैं। जी जुआन को सभी जानते हैं और इस समय बिंग किंग और मू कुई भी मू चैन की तरफ देखने लगते हैं। हालांकि स्पिरिचुअल रोड में इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया था, पर मू चैन का जो नाम था ब्लड कैलामिटी वाला, वो कई तरफ फैल चुका था। पर मू कुई फिर भी कहता है पर ये बंदा वीक है, ये मू चैन को कहता है अपने मन में। इधर लुवली कहती है कि यांग होंग अगर तुम्हें फाइट करना है तो मैं तैयार हूं। तभी पीछे सीनियर आनरान बोल देती कि उसको मॉक क्या कर रहे हो तुम, उसने मुझे हराया है। और जब ये बात सभी सुनते हैं तो हैरान हो जाते हैं कि आनरान तो हेवनली फ्यूजन स्टेज के इनिशियल लेवल पर है, इसे मू चैन ने कैसे हरा दिया। और अब जाकर के बिंग कुई, बिंग किंग और मू कुई शांत हो जाते हैं और मू चैन को ध्यान से देखने लगते हैं। यांग होंग अब कही देता है as expected Mu Chen blood calamity, तुम्हारा स्ट्रेंथ सच में काफी गहरे तक छिपा हुआ है, इंटरेस्टिंग, मजा आएगा आगे। और इस समय मू चैन एक कदम आगे बढ़ाता है और कहता है अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो आओ अभी टेस्ट कर लेते हैं। मू चैन के शब्दों को सुनकर यांग होंग अब शांत हो जाता है और ये भी आगे बढ़ने को देखता है, पर ओल्ड भाई फिलहाल मना कर देते हैं कि टेंशन मत लो, एकेडमी का अपना बैटल होता है, कंपटीशन होता है, तब फाइट कर लेना, मौका सबको मिलेगा। मू कोई जब देखता है कि यार ये मू चैन ये बिल्कुल भी घबरा नहीं रहा है, तो ये समझ जाता है ये बंदा वर्दी है, मैं इसको अपना अपोनेंट बनाऊंगा। और बिंग किंग एकदम शांत रहती है और मू चैन भी अब इधर शांत हो जाता है। और अब ओल्ड भाई बताते हैं कि जो एरिया है फ्रेशर्स के लिए चार भाग में डिवाइडेड है, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, और तुम सभी के लिए एक इंस्ट्रक्टर रहेंगे। और इनके बोलने के बाद दस बारह लोग यहाँ पर प्रकट होते हैं और इन सभी का स्ट्रेंथ हेवनली फ्यूजन लेवल पर था और ये सभी इंस्ट्रक्टर थे। वुमेन जो थी वो मूचेन वगैरह के टीम को घेर लेती है और कहती है कि मैं हूं तुम लोगों के इंस्ट्रक्टर, मेरा नाम मूलिंग है और अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझसे आके बात कर सकते हो। तो मूलिंग के साथ ये किंगलिंग, सुनेर, मोलिंग, मूचेन, लुवली वगैरह और बाकी निकल जाते हैं। मतलब टोटल हजार लोग मूलिंग को फॉलो करते हैं। आने वाले बच्चों का जो एडमिशन था वो शायद टोटल दस हजार थे।
और एक जगह पर उड़ के ये लोग आते हैं। यहाँ पर स्पिरिचुअल ऑरा काफी कंडेंस फॉर्म में था और मूलिंग कहती है यहीं पर तुम लोग रहोगे। ये जो एरिया था स्पिरिट कन्वर्जेंस एरे के आसपास बनाया गया था। मूलिंग देखते हैं कि मूचन इसको ध्यान से देख रहा है, यानी एरे को, तो ये समझ जाती है कि तुम्हारी नजरें सच में काफी कीन है और ये रैंक फोर का स्पिरिचुअल कन्वर्जेंस एरे है। रैंक फोर ये काफी बड़ी बात थी, मतलब यहाँ पर स्पिरिचुअल ऑरा काफी कंडेंस फॉर्म में होगा। और इस दौरान ये बताती है कि यहाँ पर जो कमरे भी हैं, और ये बताती है कि जो रैंक सी वाले रूम है वो जो स्पिरिचुअल कन्वर्जेंस एरे है उसके काफी किनारे में है, और जो ए वाले रूम है वो काफी करीब है, मतलब वहां पर स्पिरिचुअल एरा काफी कंडेंस फॉर्म में होगी, पर चार्जेस भी अलग थे। वैसे ही बी का था, ये बीच में था और ए वाला एकदम करीब है। अब ये बताती है कि अगर तुम्हें ए क्लास का रूम चाहिए तो 2000 स्पिरिचुअल वैल्यूज लगेंगे per month, B class room चाहिए तो 1000 पॉइंट, वैसे करके थे। और ये कहती है मतलब जैसे जैसे स्पिरिचुअल कन्वर्जेंस का लेवल बढ़ेगा, अभी तुम तुम रैंक फोर के पास रह रहे हो और मानो तुम्हें कल्टीवेट के लिए हाई रैंक के स्पिरिचुअल कन्वर्जेंस के पास जाना है तो वैसे ही पर डे का चार्जेस भी लगते हैं। रैंक सेवन का कन्वर्जेंस है तो पांच हजार पॉइंट्स लगते हैं स्पिरिचुअल वैल्यू के पर डे। और मूलिंग समझाती है कि टेंशन मत लो, अलग अलग तरीके हैं स्पिरिचुअल वैल्यू अर्न करने के, और तुम्हारा अगर इंप्रूवमेंट भी होगा तो जो तुम्हारा स्पिरिचुअल कार्ड है उसमें अपनी ऑरा भेज देना, तो अगर तुम्हारा रैंक बढ़ा है तो भी तुम्हें फायदे मिलेंगे। दूसरा तरीका है, अगर तुम लाइटनिंग टेरिटरी जाते हो तो वो सबसे जल्दी वहां पर तुम्हें स्पिरिचुअल वैल्यू पॉइंट्स मिलेंगे। और वो इस समय वो एक डायरेक्शन में इशारा करती है जहां पर कई सारे बिजलियां वगैरह कड़क रही थी। लाइटनिंग टेरिटरी कल्टीवेशन ग्राउंड, और वहां पर तुम्हारी स्पिरिचुअल एनर्जी कंडेंस होती है और बॉडी का भी लेवल स्ट्रांग होता है, और तुम अपने पावर से वहां पर डिवाइन लाइटनिंग को कंडेंस कर सकते हो, डिवाइन लाइटनिंग बीड, और एक एक डिवाइन लाइटनिंग बीड का 200 स्पिरिचुअल पॉइंट्स मिलता है। पर ये कहती लेकिन इनके चेहरे पर एक स्माइल था। लाइटनिंग टेरिटरी जाने के लिए तुम्हें एक प्राइस पे करना पड़ेगा, हालांकि ये ज्यादा नहीं है, 500 स्पिरिचुअल पॉइंट्स पे करके तुम एंटर कर सकते हो। अब मूचेन सोचता है कि कौन से क्लासरूम में जाएंगे हम, मतलब क्लास एरिया में रहेंगे, तो ये एक क्लास को चुन रहा था। 6000 स्पिरिचुअल पॉइंट्स इसके पास थे वैसे भी इसके कार्ड में, और ये तुरंत ही लुओली से कहता है क्यों ना हम एक ही साथ रहें। अब ये सुनते ही लुओली का चेहरा बन जाता है, मतलब फ्रीज हो जाती है और चेहरे पर थोड़ा सा ब्लश आ जाता है कि अगर हम मिल ही गए तो ये कुछ ज्यादा ही नहीं उड़ रहा है। अब जब तक कि लुओली कुछ बोलती, ये टीचर मूलिंग से पूछ ही लेता कि एक रूम में कितने लोग रह सकते हैं। मूलिंग कहती है दो लोग, और ये भी इस समय हंस करके मूचेन और लुओली की तरफ देखती है। मूचेन स्माइल करके कहता है फिर मुझे एक क्लासरूम चाहिए। लुओली शर्मा जाती है, ऐसा दिखा रही थी कि मैं मूचेन को जानती नहीं हूँ। अब क्योंकि ये लड़की थी तो इतना तो इसके अंदर वो शर्म और हया थी ही कि लड़के के साथ नहीं रहेगी। स्पिरिचुअल रोड में माहौल अलग था, वहां पे सभी एक दूसरे से बैटल कर रहे, पर यहाँ पे वैसा कुछ सीन नहीं था। जाओलिंग वगैरह भी एक क्लासरूम ही सेलेक्ट करते हैं। किंगलिंग और सुनिर बी क्लासरूम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब मूचेन वगैरह ए क्लासरूम की तरफ आते हैं और मूलिंग दिखाती है ये सब एक क्लासरूम है, कोई भी एक सेलेक्ट कर लो। और ये बताती है कि तुम्हारा जो स्पिरिचुअल वैल्यू कार्ड है इसके अंदर तुम एक्सप्लोर कर सकते हो और उसके अंदर कई सारे आइटम्स छिपे हुए हैं और उनको तुम अपने पॉइंट्स के बदले एक्सचेंज कर सकते हो। अब इंस्ट्रक्टर मुंह चली जाती है। इधर मुंह चैन लुओली को लेकर कमरे में प्रवेश कर जाता है।
जाउलिंग वगैरह दिखती, ये तो कुछ ज्यादा ही हो गया। मुचेन को किसी से फर्क भी नहीं पड़ता है और मुचेन इससे कहता है कि हम साथ में रहेंगे तो एक दूसरे का ख्याल भी रख सकते हैं और हमारे पॉइंट्स भी इस तरह से बचेंगे। लुओली इसकी नजरों में देखती और कहती मेरे पास हज-, दस हजार पॉइंट्स, मैं छह महीने तो आराम से रह सकती हूँ, मैं समझ रही हूँ तुम क्या करना चाहते हो। और ये एक ऐसे घर को सेलेक्ट करती है जिसमें दो फ्लोर्स थे, तो ये कहती है कि मैं ऊपर वाले में रहूंगी और तुम नीचे। अब मुचेन को मानना पड़ता है, ये जानता था कि ज्यादा कुछ बोलेगा तो ये इसे भगा भी देगी। अब इधर मूच अपने रूम में आकर मखमली गद्दों पर सो जाता है। लंबे समय बाद ये ऐसे कमरे में आया था जब से ये घर से निकला था। उसके बाद उसके बाद अपने पिताजी को याद कर कि फादर मैं जल्दी ही माँ को ढूंढ लूंगा और हमारा फैमिली रीयूनियन होगा। उसके बाद ये जो स्पिरिचुअल वैल्यू कार्ड था उसको एक्सप्लोर करने लगता है, तो उसमें इसे कई सारे आइटम्स दिखते हैं, जैसे कि पाइथन्स फ्यूरी। ये एक मिडिल रैंक का स्पिरिचुअल आर्ट था और इसका मिनिमम प्राइस वैल्यू था आठ हजार स्पिरिचुअल वैल्यू पॉइंट्स। ऐसे करके nine flare arts, phantom art, फिर एक meteorite spiritual array, rank three का डायग्राम एरे और इसका प्राइस था तेरह हजार स्पिरिचुअल पॉइंट्स। आगे में डिवाइन लाइटनिंग बीट दो सौ स्पिरिचुअल वैल्यू पर बीट। अब जब ये बहुत आगे जाता है तो इसे मिलता है एक मिरियाड लाइटनिंग स्वॉर्ड और इसके लिए जो पॉइंट्स थे तीन लाख स्पिरिचुअल वैल्यू। ये किसी सोवरेन लेवल की पावर हाउस ने टेक्निक बनाई थी। ये एक डाइटी टायर का लो रैंक का आर्ट था। ये हैरान था, मतलब स्पिरिचुअल वैल्यू हॉल से इस प्रकार की चीजें भी खरीदी जा सकती हैं। फिर ये आगे बढ़ता है, इसे मिलता है पियर्सिंग नाइन ड्रैगन एरे, मतलब इन चीजों का इंफॉर्मेशन था। रैंक सिक्स का डायग्राम एरे, प्राइस वैल्यू तीन लाख पचास हजार। फिर ancient golden bird soul essence, ये कोई हेवन रैंक के मिडिल क्लास की स्पिरिचुअल बीस्ट थी, rank thirty four myriad beast ranking में और प्राइस वैल्यू चार लाख। फिर नाइन कॉल्ड्रन्स डिवाइन आर्मर तीन लाख तीस हजार स्पिरिचुअल पॉइंट्स। एक के बाद एक चीज ये पढ़ते रहता है। फाइनली जब ये ऊपर बढ़ता है तो इसे मिलता है northern sea dragon blood essence और इसका प्राइस वैल्यू था सात लाख स्पिरिचुअल वैल्यू पॉइंट्स। और जैसे ये बोलता है नाइन इधर बर्ड जो कि सो रही थी वो जाग जाती है। इसे यही तो, तो चीज चाहिए था, नाइन नॉर्दर्न सी ड्रैगन का ब्लड एसेंस, जिससे ये डिवाइन बीस्ट के फॉर्म में बदल सकती थी। और ये कहती है मुचेन मुचेन मुचेन, यही तो चाहिए। पहली बार ये इतना एक्साइटेड हो गई मुचेन से बात कर रही थी। मुचेन भी स्माइल कर। इनका जब डील भी हुआ था तो इसी चीज के लिए हुआ था, पर तब मुचेन सोच रहा था कि ड्रैगन का मैं ब्लड एसेंस कैसे लाऊंगा, उसे मार तो पाऊंगा नहीं, उसका लेवल काफी ज्यादा होगा। पर यहाँ पर तो सात हजार स्पिरिचुअल पॉइंट्स में इसे ब्लड एसेंस मिल जा रहा था। पर कौन इतना महंगा, कौन इतने पॉइंट्स इकट्ठा कर पाएगा? अभी तो मुचेन के पास बस हजार पॉइंट्स है, सॉरी छह हजार एक सौ। तो भाई ये स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ। शुभ रात्रि।